हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टू आवर चैनल तो आज की इस वीडियो में हम उरे प्लाजों की कटिंग और स्टिचिंग करना सीखेंगे जैसा कि आपने स्क्रीन पे देख रहे हैं तो इसके लिए हमने यह फैब्रिक लिया है यह मारी क्रैप फैब्रिक है और फैब्रिक को हमने डवल फोल्ड में करनी है तो हमने फैब्रिक को डवल फोल्ड में रखा है और अब हम इसे एक कोने से उठाकर इसे ट्रेंगल सेप में रखेंगे तो देखें फैब्रिक को हमने इस तरह से ट्रेंगल सेप में रखनी है तो मैंने इसे ट्रेंगल सेप में रख लिया है फैब आप हम इतनी हिप की मार्किंग करेंगे है तो हमारी ही हीम फोरइवाइव है तो इसके फॉर पर iPhones पंटохिवे दिखोनी प्लस प्लस त्वी पर लींच रहे है इस तरह से इंच टेप को रखते हुए हमने雲 जेंच पमारक करनी है और इस तरह से leltz इस तरह से माकिंग कर लिया है और प्रोष की मार्किंग करेंगे तो को सब्सक्राइब यहां से में 10 इंच पे लूँगी क्यूंकि थुम्सक्राइब होगी तो इस तरह से टैन इंच पर मार्क करनी है और यहां से माइं और इस तरह से लाइन डो कर लेनी आ इहां से इंच टेप को यह सिर्चि रखते हुए इस तरह से लाइन डोग कर लेंगे और इस तरह से हमने क्रोच में सेफ देनी है तो देखिए इस तरह से हमने क्रोच में सेफ दे दिया हम इसकी लेंद लेंगे तो टोटल रेडी लेंद हमने 38 फे रेडी करनी है तो इसमें से हम बैल्ट को माइनस कर देंगे क्योंकि बैल्ट को हम अलग से टू इंच लगाएंग मार्ग करते जाएंगे फुरी गुलाई में 38 इंच पर मार्ग करेंगे और यहां से देखिए यह हमारी कपड की अरज ज्यादा नहीं थी कम थी इसलिए हमारी यहां पर जोइंट आएगी तो इस तरह से हमें पूरे ऐसे मार्ग कर लेनी है तो इस तरह से हमने इसकी मार्किंग कर लिया है इसे हमने डाक कर लेनी है तो इसकी अब हम कटिंग कर लेंगे तो इस तरह से हमने मार्किंग पर इसकी कटिंग करनी है अब यहां पर देखिए इस तरह से गुलाई में भी कटिंग कर देंगे तो इस तरह से हमारी यह कटिंग हो गई है और यहां पर देखिए हमारी यहां पर दो पल्ले में यहां पर हमने जोइंट लगाएंगे अगर आपके कपड़े की अरज ज्यादा होगी तो इसमें जोइंट लगाएंगे जुरूत नहीं पड़ेगी यहां पर कपड़े के अरज जो बचे गई हो फैब्रीक है तो इसको हमने इस पर रख कर इसको मार्किंग कर लेंगे तो नीचे की जो हमारी दो पल्ले की फूल एंथ है उसे साब से हम इसे मार्क कर लेंगे तो देखिए इस तरह से हम इसकी मार्किंग कर लेंगे इस तरह से जोइंट से हमारी जोजोपले में लेंद कम है वो पूरी हो जाएगी तो इस तरह से हमने मार्क कर लिया अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे तो देखिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर लिया है तो इस तरह से अपनी प्लाजों की कटिंग कर लिया है और यह मेरी जोइंट की भी कटिंग हो गई है तो इस तरह से देखिए अब हम इसे इसमें इसको स्टीच करेंगे तो यहां से देखिए हम इसे पहले इसे खोल लेंगे तो देखिए इस तरह से हमने पहले प्लाजों को यहां फिर हमारी यह बंद है तो इसे भी हम कट कर लेंगे तो इस तरह से हम इसे खोल लेते हैं और अब हम इसकी जोइंट लगाएंगे जो दो पले में हमारी जोइंट लगेगी तो इस तरह से देखिए इस तरह से पहले हम इसे ओपन करके रखेंगे और यहां से हमने अपनी जोइंट लगानी है तो इस तरह से जो हमने फैब्रिक को जोइंट के लिए कट किया है तो पहले हमने इस प्लाजों को पहले इसकी हमने रोंग साइड में रखा है और इस तरह से जोइंट को लेंगे तो देखिए इस तरह से जोइंट को इसमें मिलाते हुए हमें इसमें स्टीच लगानी है तो इस तरह से हमने प्राजो को रोंग साइड में रखा है और जो हमारी जोइंट वाली फैबरिक उसे भी हमने रोंग साइड में रखके इसमें तरह से स्थीच लगा लिया है दोनों ही पाट में और इसको हमने अच्छे से इसमें प्रेस लगा देनी है अब आप और प्रेव बनाएंगे कम अर्च की कपड़ें तो जूंट आएगी ही आप इसके आसं में श्टीच लगा ने नहीं है तो देखें इस तरह से हमने इसकी आसाद में सिलाई लगा लिया है दोनों ही साइट में कि Olay उसे इसमें श्ति लगा लिया है और हम इसे की जो हमने टू इंच को बैल्ट अलग से हमें लगानी है तो एक हम मिस्टें जॉइंट करेंगे हो यहां से हमने वैल्ट को जॉइंट कर लेनी है कि तो हमने इस तरह से फैब्रिक ट किया है अब झिसकी वीप चारेंज है डेकिए विर्थ हम ने चारेंज पर कट किया हैं कि मारिवेल्ट होगी डवल फोल्ड होने के बाद और इसकी लेंद हमारी प्लाजो की बराबर है पूरी गुलाई में तो देखिए इस तरह से हमने इसके किनादी पे स्टीच लगा लेंगे और इस तरह से हमने अपने प्लाजो को इसमें जोइंट कर लेनी है बैल्ट को तो देखिए इस तरह से हम अच्छे से खोल कर इसे सैट कर लेंगे अपने प्लाजो के साथ में इसे सैट कर लेंगे गुलाई में इस तरह से और इसकी इस तरह से हमने इसको इस पे अच्छे से सैट करके पूरी गुलाई में हम इसमें अश्टीच लगाएंगे तो देखिए इस तरह से हमने इसमें स्टीच लगानी है तो यहां से हम किनारी प्रेश्टीच लगा लेंगे पूरी गुलाई में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज सस्क्राइब कर ले बेल आइकोन को भी फ्रेश कर दे ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकन आपको मिल सके तो देखिए इस तरह से हमें पूरी गुलाई में स्टीच लगा लेनी है इस तरह से हमने बैल्ट को इसमें स्टीच कर लिया अब हम इसे फोल करेंगे किनारी पे और यहां से हमने इस पे श्टीच लगानी है कि इस तरह से अब हमें बैल्ट को फोल्ड करके इसके पूरी गुलाई में स्टीच लगानी है तो चलिए इसमें भी इसमें स्टीच लगा लेते हैं कि इलाश्टिक के लिए जिसमें हमने इसको इसमें इलाश्टिक डालेंगे तो वैल्ट में भी हमने पूरी गुलाई में स्टीच लगा लेनी है देखी इस तरह से हमने पूरी गुलाई में स्टीच लगा ले और यहां से हमने थोड़ी से जगा खुला छोड़ा है जहां से हम अपनी इलाश्टिक को डालेंगे तो इस तरह से हमने अपनी इलाश्टिक लेनी है और आपके जितने भी कमर है उसे तीन से चार इंच इलाश्टिक कम लेनी होती है यानि कि हमारी कमर 32 इंच है तो हम 29 इंच की इलाश्टिक लेंगे तो अपने कमर के नुसार 3-4 इंच कम इलास्टिक लेनी होती है तो इस तरह से हमने इलास्टिक को ले लेनी है और इस तरह से पीन के हल्प से हम इसको इलास्टिक को इसमें डाल लेंगे इस तरह से हमारी इलास्टिक बहुत हिसानी से इसमें डाल जाएगी आप चाहें तो स्टिचिंग के सादरी इलास्टिक को इसमें इंसेट कर सकते हैं मैं स्टिचिंग के बाद इसमें इलास्टिक को डाल रही हूं पीन के हेल्प से तो देखे इस तरह से हमने इलास्टिक को इसमें डाल लिया है इस तरह सखीचते हुए इलास्टिक को अच्छे से हम सैट कर लेंगे और यहां हमने इलास्टिक को ओभर लेप करके इसमें चार से स्टीच लगा लेंगे तो इस तरह से हमने स्टीच लगा लेनी है इलाश्टिक में और यहां से जो हमने खुला छोड़ा था इलाश्टिक डालने के लिए उससे भी हम स्टीच करके बंद कर लेंगे तो देखिए इस तरह से हमने इसमें अस्टीच लगा लिया है और अब हम इसमें एक टोप अस्टीच लगाएंगे जिससे कि हमारी लाश्टिक अच्छे से सैठ हो जाएगी तो इस तरह से हमने इलाश्टिक को ऐसे खीचते हुए इसमें अस्टीच लगानी है तो इस तरह से हमने पूरी गुलाई में इस टीच लगा लेनी है तो देखिए इस तरह से हमादे इलाश्टिक में स्टीच लगा लिया है हमने और यह वहत अच्छी से सैट हो गई है तो देखिए इस तरह से हमारी इलाश्टिक इसमें लग गई है आप हम इसे रोंग साइड में रखेंगे तो इस तरह से आप हम इसे रोंग साइड में रख लेंगे प्लाजो को और यहां से देखिए हमने जो बॉटम के लिए फॉल्डिंग के लिए छोड़ा था उसे हमने फोल्ड कर लेनी है दोनों ही साइड में दोनों ही पाट में हमने इसे फोल्ड कर लेंगे और यहां से हमने अपनी यहां से हमने फिनिसिंग की स्टीच लगा लेंगे और इस तरह से stich लगा लेंगे और इस तरह से हमारी ये उरेब प्लाजो रेडी हो जाएगी तो देखे कितनी finishing के साथ हमारी ये उरेब प्लाजो रेडी हो गई है जिसे हम अमरेला प्लाजो भी कह सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पुशनेज लाइक करना था इंक्यू